Hello Friends, Welcome to Literary Love चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो का भी मिस ना करें साथ ही अब आप हमें फेस्बुक पे भी फॉलो कर सकते हैं Friends, आज की वीडियो में हम बात करेंगे William Blake की एक बहुत ही फेमस पोयम के बारे में जिसका नाम है The Chimney Sweeper ये पोयम उनकी कलेक्शन Songs of Experience में 1794 में पबलिश हुई थी उन्होंने इस नाम से एक और पोयम लिखी है जो उनकी कलेक्शन Songs of Innocence में पबलिश हुई थी ये पोयम 12 lines की है जो की 3 quatrains यानि 4 line stanza में बांटी गई है हर quatrains की rhyming scheme है A.A.B.B Friends, इस पोयम की theme है Religion and Childhood यानि धर्म और बचपन किस तरह बचपन पर धर्म का असर होता है कैसे Religion जो है वो छोटे छोटे मासूम बच्चों को परिशान करता है उसके बारे में ये पोयम है इस पोयम में एक बच्चे के जीवन को बताया गया है जसके माता पिता ने उसे चिमनी स्वीपिंग के काम में लगा दिया है वो बच्चा इस बात से बहुत उदास है और साथ ही कंप्लेइन करता है कि किस तरह उसका पूरा शरीर उन चिमनी स्की गंदगी से ढखा हुआ है साथ ही वो ये भी कहता है कि जो रिलिजन और सोसाइटी है इन दोनों ने इसे मजबूर कर दिया है इतना दबाया है कि अब उसे ये काम करना पर रहा है और उन्होंने ही उसकी ये हालत कर दी है फ्रेंड्स विलियम ब्लेक एक इंग्लिश पोएट थे जो रोमांटिक एज से बिलॉंग करते थे उनकी बर्थ हुई थी 28 नवेंबर 1757 में और उनकी डेथ हुई थी 12 अगस्त 1827 में वो सबसे ज़ादा फेमस हैं अपनी वर्क Songs of Innocence and of Experience के लिए जिन में उन्होंने बहुत सारी पोएम्स लिखी है ये पोएम्स की कलेक्शन है साथ ही उनके और भी बहुत सारे फेमस वर्क्स हैं The Marriage of Heaven and Hill, The Four Zoars, Jerusalem, Milton और And Did Those Feet in Ancient Time तो चलिए फ्रेंड्स अब पोएम्स पर आते हैं और इसे लाइन बाइन राइन रीट कर समझने की कोशिश करते हैं A Little Black Thing Among the Snow यानि एक छोटी काली सी चीज जो बर्फ के बीचों बीच थी Crying Weep Weep in Notes of Woe और उदासी और दर्द के कारण वो रो रही थी Wo का मतलब होता है उदासी या दर्द, Weep का मतलब होता है रोना तो यहाँ बात हो रही है एक बच्चे की जो की एक चिमनी स्वीपर है और उन चिमनीज के कारण उसका शरीर जो है वो काला लग रहा है उन चिमनीज से जो गंदगी निकली है उसके कारण साथ ही वो बर्फ में है जिसके कारण वो तकलीफ में है उसे बहुत दर्द है और इसलिए वो रो रहा है Where are thy father and mother? यानि तुम्हारे माता पिता कहा है Say, बताओ They are both gone up to the church to pray वो दोनों ही church गए हैं प्रातना करने के लिए और उन्होंने मुझे यहां पर छोड़ दिया है Because I was happy upon the heat क्योंकि मैं खुश था उन हरे भरे मैदानों में Heat का मतलब होता है मैदान तो मैं उन मैदानों में खुश था जहां मैं खेला करता था And smiled among the winter snow और winter season में बर्फ गिरने पर मैं खुश होता था मुस्कुराता था They clothed me in the clothes of death यानि उन्होंने मुझे मौत के कपड़े पहना दिये और उन्होंने मुझे चिमनी स्वीपिंग के काम में लगा दिया और अब मुझे ऐसा लगता है कि इस काम को करते हुए मेरी मौत हो जाएगी और उन्होंने मुझे ये गाना सिखाया जो मेरे दुख के बारे में है और जिसमें मैं अपना दड़ सभी को बता सकता हूँ और चूंकी मैं खुश हूँ, गाने गाता हूँ, नाचता हूँ तो उन्हें ऐसा लगता है कि उन्होंने मेरे साथ कुछ गलत नहीं किया है उन्होंने मुझे कोई चोट नहीं पहुँचाया है और इसलिए मेरे माता पिता जो हैं वो चले गए हैं कहां तो प्रार्थना करने के लिए किस से? गाड से, प्रीस्ट से और राजा से यानि जितने भी important लोग हम मानते हैं उन्हों सभी से प्रार्थना करने चले गए हैं उन्हें मुझसे कोई मतलब नहीं है who make up a heaven of our misery और वो सभी लोग जिन्होंने एक नकली और जूटी heaven बनाई है जो हमारे जैसे लड़कों के pain और suffering के लिए है वहां हमें कोई मुक्ती नहीं मिलती है उल्टा हमें और भी ज़्यादा suffering मिलती है और भी ज़्यादा pain मिलता है फ्रेंट्स यहां पर ये poem खत्म होती है इस poem में एक चिमनी स्वीपर के बारे में बताया गया है जो कि एक छोटा बच्चा है उसके माता पिता ने उसे चिमनी स्वीपिंग के काम के लिए बेच दिया है और वो बहुत ही उदास है तकलीफ में है क्योंकि उसे ये काम नहीं करना है बलकि वो खुले मैदान में दौरना चाहता है और विंटर में जो बर्फ गिरती है उसे enjoy करना चाहता है मगर उसके माता पिता ने उसे इस काम में लगा दिया है साथ ही उसे एक ड्रेस दिया गया है जो उसके हिसाब से clothes of death है क्योंकि उसे लगता है कि ये काम करते करते इन ही कपड़ों में उसकी मौत हो जाएगी तो फ्रेंड्स ये थी विलियम बलेक की पोएम देपनी स्वीपर